नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका और आज हम बात करने वाले हैं फोर्स सनमान के बारे में। पहले तो आप सभी जानते हो कि फोर्स की बलवान सीरीज़ जो आती थी उसी का अपग्रेडेबल मॉडल है ये फोर्स सनमान। बलवान को फोर्स ने उन्नीस सौ सत्तानवे में लॉन्च किया था और पहले बलवान आता था 500 के नाम से, वो था 50 एचपी का, और अब जो फोर्स सनमान 6000 आया है ये भी 50 एचपी का है। चलिए देखते हैं इसमें क्या-क्या फीचर्स फोर्स कंपनी ने आपको दिए हैं। तो दोस्तों वारंटी की बात की जाए तो वारंटी में आपको ट्रैक्टर के हर पार्ट के लिए अलग-अलग वारंटी दी गई है। ऊपर चार्ट में आप देख सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी है। और कंपनी का कहना है कि इसका साइलेंसर बिल्कुल भी गर्म नहीं होता। अन्य कंपनियों की तुलना में सिर्फ 10% इसका साइलेंसर गर्म होता है। अगर किसान ज़्यादा देर तक ट्रैक्टर को चला के भी रखता है तब भी आपका हाथ जलने की संभावना बहुत कम हो जाती है, अगर गलती से आपका हाथ साइलेंसर पर लग जाता है तो। तो दोस्तों कंपनी ने इसमें एक और एडवांस फीचर दिया है और उसको हीट सायरन के नाम से कंपनी कहती है। अगर आपके इंजन में हीट ज़्यादा हो जाती है, ट्रैक्टर गर्म हो जाता है, तो आपका सायरन बजने लगेगा, जिससे किसान को पता चल जाएगा कि आपका ट्रैक्टर गर्म हो चुका है। तो दोस्तों सामने के जो टायर है वो आपको सात पचास सोलह के मिलेंगे और पीछे के जो टायर है वो आपको चौदह नौ अट्ठाईस के साइज़ में मिलेंगे। तो दोस्तों ट्रैक्टर के लुक की बात की जाए तो ट्रैक्टर का लुक आपको बहुत ही स्टाइलिश दिया गया है। पीछे के जो मडगार्ड का कलर है वो आपको पूरा वाइट मिलेगा और जो रिम का कलर है आगे और पीछे के टायरों में वो भी आपको पूरा प्योर वाइट मिलेगा। और ट्रैक्टर के रंग की अगर बात की जाए तो आपको ट्रैक्टर का रंग जो है हल्का हरे कलर का ट्रैक्टर मिलेगा ये, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। और अगर यहाँ पर मैं बात करूँ तो इसमें आपको हीट गार्ड भी मिलेगा और ये हेडिंग दे रखी है ट्रैक्टर में क्या-क्या विशेषताएं हैं, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं वीडियो में। ये हीट गार्ड है जैसा कि आप देख रहे हैं। और यहाँ पर ये जो जाली का कलर है, यहाँ पर ये आपको पूरा ब्लैक कलर में जाली मिलेगी। और ये सामने जो वजन दे रखा है ये भी काफ़ी अच्छा वजन दे रखा है ट्रैक्टर के अंदर। और जब हम ट्रैक्टर के इस साइड में आते हैं तो इसका लुक आप देख सकते हैं, दोनों तरफ आपको हीट गार्ड मिलेंगे। और यहाँ पर ये आपको जो स्पेंडल मिलेंगे वो है आपको राउंड साइज़ के स्पेंडल मिलेंगे गोलाकार के। और ये सेंटर पिन भी इसकी काफ़ी स्थिर है एकदम, आप देख पाते हो काफ़ी मजबूत सेंटर पिन है इसमें आपको प्रोवाइड की गई कंपनी की तरफ से। और नीचे से आप देख पा रहे हो कितना मजबूत है ये ट्रैक्टर, काफ़ी मजबूती प्रोवाइड की गई है इस ट्रैक्टर में आपको। और ये बैक हैंड साइड से आप देख पा रहे हो नीचे का हिस्सा। और ये जो रियर एक्सल है आप देख पाते हो इनकी मोटाई कितनी ज़बरदस्त दे रखी है। दोस्तों पावर स्टीयरिंग की बात की जाए तो आपको सिंगल एक्टिंग रॉड के साथ इसमें पावर स्टीयरिंग कंपनी ने प्रोवाइड किया है, जो कि उतना सही नहीं है क्योंकि अभी सभी कंपनियां डबल एक्टिंग रॉड के साथ पावर स्टीयरिंग प्रोवाइड कर रही है पचास एचपी की श्रेणी में। दोस्तों सामने आपको टोचन लॉक दिया गया है ताकि आपके ट्रैक्टर को खींचने में आपको मदद मिल सके सामने से, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इसके ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ तो तीन सौ चौरानवे एम एम का आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा है पचास एचपी की श्रेणी के हिसाब से।
तो दोस्तों, ट्रैक्टर का जो बोनट है वो चाबी से ही ओपन होगा, चाबी से ही लॉक होगा और चाबी से अनलॉक होगा। और इसमें आपको डबल शॉकअप दिए गए हैं ताकि किसान इजीली बोनट को ओपन कर सके। और जो कलर बोनट के बाहर दिया गया है वही कलर बोनट के अंदर भी दिया गया है इसमें, जो कि सभी ट्रैक्टरों में मिलता है आपको। और यहाँ पर इसके एयर क्लीनर की बात करें तो आपको ड्राई टाइप एयर फ़िल्टर इसमें मिल जाएगा चौक अलार्म के साथ। और उसी के पीछे आप देख पा रहे हैं बड़े साइज़ का इंटरकूलर, काफ़ी बड़े साइज़ का इंटरकूलर दिया गया पचास एचपी की श्रेणी के हिसाब से, जो कि काफ़ी अच्छा है। और इसके टर्बो की अगर हम बात करें तो दोस्तों कंपनी का कहना है कि नई टेक्नोलॉजी के साथ कम इसमें टर्बो इंस्टॉल किया गया है, जो कि किसान को कम आरपीएम पर भी एक्स्ट्रा टॉर्क प्रोवाइड करता है, जिससे आपके ईंधन की बचत होती है। तो दोस्तों इसमें मर्सिडीज डिराइव्ड इंजन आपको प्रोवाइड किया गया है ओवरहेड कैमशाफ्ट टेक्नोलॉजी के साथ, जिसमें कंपनी का कहना है कि टैपेट की सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, जिससे सालों तक ईंधन की बचत होती है, ऐसा कंपनी का कहना है। दोस्तों इसमें आपको कूलेंट के लिए अलग से टैंक दे रखा है और पावर स्टीयरिंग के लिए भी अलग से ऑयल टैंक दे रखा है। इसमें हाइड्रोलिक का और जो ऑयल है वो पावर स्टीयरिंग के लिए यूज़ नहीं होगा, अलग से दो लीटर इसमें ऑयल डलेगा पावर स्टीयरिंग के टैंक में। तो दोस्तों इंजन की बात करें तो आपको 50 एचपी का मर्सिडीज डिराइव्ड इंजन आपको इसमें मिलता है। फोर तीन cylinder four stroke direct injection system turbo charge के साथ आपको इसमें डीजल इंजन प्रोवाइड किया गया है, जिसकी रेटेड आरपीएम बाईस सौ है। और अगर हम पंप की बात करें तो इसमें आपको माइको बॉश कंपनी का पंप मिलेगा, जो कि सभी ट्रैक्टरों में हमें देखने को मिलता है। और यहाँ पर इसकी सीसी की अगर हम बात करें तो आपको इसमें पच्चीस सौ छियानवे सीसी का ये डीजल इंजन आपको मिलेगा पचास एचपी का। दोस्तों ओवरऑल अगर इंजन के सेगमेंट की हम बात करें तो लुक काफ़ी अच्छा है, काफ़ी सॉलिड लुक दिया गया है और काफ़ी हट के लुक दिया गया है। बाकी के जो 50 एचपी के ट्रैक्टर होते हैं उनके इंजन के सेगमेंट से। और बोनट ओपन करने के बाद जो इंजन का सेगमेंट है वो काफ़ी स्टाइलिश दिखाई देता है। तो दोस्तों बैक हैंड साइड में अगर हम बात करें लिफ्टों की कैपेसिटी की तो वो आपको 1450 केजी की मिलेगी। थ्री पॉइंट लिंकेज आपको इसमें मिलता है, जो कि काफ़ी कम है 1450 केजी अपनी श्रेणी में। इस ट्रैक्टर में ये खामी है कि 1450 केजी की लिफ्ट इस कैपेसिटी इसमें दी गई, कम से कम 1800 केजी की लिफ्ट इसमें देनी चाहिए थी। और अगर हम इसके पीटीओ की बात करें तो आपको 540 पीटीओ इसमें मिलता है और 1000 पीटीओ आपको इसमें मिलता है। दो डबल आपको इसमें पीटीओ मिलते हैं 540 चक्कर के और 1000 चक्कर के। और पीटीओ एचपी की अगर हम बात करें तो दोस्तों आपको इसमें जो पीटीओ एचपी मिलता है वो है पैंतालीस पॉइंट छः पीटीओ एचपी, जो कि कंपनी का कहना है, जबकि मेरे हिसाब से इसका पीटीओ एचपी चौवालीस एचपी करीब का होना चाहिए। और पीछे से आप लुक जो देख पा रहे हैं वो काफ़ी स्टाइलिश लुक दिया गया है और काफ़ी मजबूत लुक दिया गया है। और अगर हम रियर एक्सल की बात करें, पीछे के एक्सल की बात करें तो काफ़ी सॉलिड एक्सल आपको इसमें प्रोवाइड किया गया है, काफ़ी मोटे एक्सल आपको प्रोवाइड किए गए हैं। और जो पीछे का एक्सल है वो आपको प्लानेटरी ड्राइव के साथ मिलता है। एपीसाइक्लिंग रिडक्शन भी आपको इसमें प्रोवाइड किया गया है पीछे के एक्सल में।
दोस्तों, ब्रेक की बात की जाए तो आपको तेल में डूबे हुए मल्टी सील्ड डिस्क ब्रेक आपको इसमें मिलेंगे और यहाँ पर आपको डिफरेंशियल लॉक भी दिया गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में। ये बॉटल होल्डर दिया गया है साइड में और यहाँ पर ये आपको हैंड ब्रेक दी गई है, जैसा कि आप अभी वीडियो में देख पा रहे हैं। ये हैंड ब्रेक है ट्रैक्टर के राइट साइड में आपके पैरों के पास और यहाँ पर हीट गार्ड दिया गया है ताकि इंजन की हीट किसान के पैरों पर ना लग पाए। दोस्तों, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये इंडिकेशन लाइट है और ये को पैसेंजर के लिए गद्दे हैं। यहाँ पर ये पीछे की इंडिकेशन लाइट और बैक लाइट और सिंक्रोमेश एपिसाइक्लिंग टेक्नोलॉजी आपको इसमें प्रोवाइड की गई है। और यहाँ पर क्लच की बात करें तो आपको डुअल क्लच मिल जाती है इसमें ड्राई मैकेनिकल एक्चुएशन के साथ। दोस्तों, आपको इसमें single side side shifting gear मिलेंगे सिंक्रोमेश गियर बॉक्स के साथ, जो कि काफ़ी अच्छा है 50 एचपी की श्रेणी में, जिससे किसान भाइयों को गियर लगाते समय किसी भी अवरोध का सामना नहीं करना पड़ेगा, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर दिया है फोर्स सनमान ने। दोस्तों, इसमें एडीडीसी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया है, किया गया है बॉस कंट्रोल वाल्व के साथ, जिसमें आपको 1450 केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाती है।
दोस्तों, इस ट्रैक्टर में आपको ट्रांसपोर्ट लॉक दिखाना चाहता हूँ। बहुत ही इजी ट्रांसपोर्ट लॉक दे रखा है यहाँ पर। कभी भी आप लिफ्ट वगैरह उठाएँ, उसके नीचे काम करें तो इस तरह से ये बंद हो जाता है और खुल जाता है। जब भी आप लिफ्ट में काम करें जरूर इसका यूज करें। बहुत ही इजी सिस्टम है। बाकी के ट्रैक्टरों के जैसे आपको पूरा घुमाना नहीं पड़ता, बस इतना यूज करना है।
दोस्तों, इसमें आपको अलग से एक ड्राफ्ट की पिन दे रखी है ताकि आप खेत में जब जुताई करें तो इसको सेट कर लें और आपको खेत में जुताई करते समय सिर्फ एक ही लीवर को ऑपरेट करना पड़े।
दोस्तों, सबसे अच्छे सेफ्टी फीचर दो दे रखे हैं, बाकी किसी भी ट्रैक्टर में मैंने नहीं देखे। एक तो क्लच जब तक आप दबाओगे नहीं तो ट्रैक्टर स्टार्ट नहीं होगा आपका, चाहे गियर लगे हो चाहे ना लगे हो। गियर लगे हैं तब भी चालू हो जाएगा, लेकिन क्लच दबानी है, और गियर नहीं भी लगे तब भी क्लच नहीं दबाओगे तो ट्रैक्टर स्टार्ट नहीं होगा। अब दूसरा सबसे मेन सेफ्टी फीचर ये चौक है, आपको जो बंद करने के लिए जो पुल बटन होता है, स्टॉप बटन, उसको क्या करना है, आपको खींचना है और ऐसे नीचे करके रख देना है। देखिए चौक लगी रह गई। अब अब ट्रैक्टर किसी भी हालत में स्टार्ट नहीं होगा। ये हमारे बच्चे जो बैठ जाते हैं उनकी सेफ्टी के लिए बहुत जरूरी है। और अब ऊपर कीजिए ये, ठीक है, अब ट्रैक्टर स्टार्ट हो जाएगा। तो कई बार जिसके छोटे बच्चे हैं घर में तो वो ये बहुत अच्छा ऑप्शन दे रखा है फोर्स कंपनी ने।
तो दोस्तों, चलिए ट्रैक्टर के ऊपर चढ़कर देखते हैं कैसा है ट्रैक्टर दिखने में। और मैं सीट की बात बताऊं तो बहुत ही ज़बरदस्त सीट आपको मिलेगी इसमें, बहुत ही स्टाइलिश सीट है और बहुत ही आरामदायक सीट मिलेगी आपको। देखिए दोनों तरफ से आपको हैंड रेस्ट मिल जाएगी सीटों में, आराम से आप ट्रैक्टर चला सकते हैं, एक हाथ को बाजू में रख सकते हैं। और जो हैंडल की बात करूँ तो बहुत ही स्टाइलिश हैंडल दे रखा है, काफ़ी छोटे साइज़ का हैंडल आपको इसमें मिलेगा और फोर्स का लोगो है। और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करूँ तो काफ़ी अच्छा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसमें दिया गया है, जैसे कारों में दिया जाता है वैसा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसमें आपको प्रोवाइड किया गया है। और यहाँ डीजल टैंक की बात करूँ तो डीजल टैंक आपको इसमें चौवन लीटर का डीजल टैंक मिल जाएगा और इसका साइलेंसर है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में। दोस्तों, इसके प्लेटफॉर्म की बात की जाए तो प्लेटफॉर्म का जो साइज़ है काफ़ी बड़े साइज़ का प्लेटफॉर्म है। मेरी हाइट पाँच फीट ग्यारह इंच है, मैं बहुत आसानी से बैठा हूँ। और जैसा कि आपने सीट अभी पहले देखा कि बहुत आरामदायक सीट है और यहाँ पर आपको गियर लगाने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी सीट के हैंड रेस्ट की वजह से, जैसा कि अभी मैंने ऊपर उठाया देख पा रहे हैं आप।
और इसका टूल बॉक्स है और पीछे से ट्रैक्टर कुछ ऐसा दिखता है जब सीट पे आप बैठ जाते हो। और ये को पैसेंजर के लिए गद्दे भी दे रखे हैं इसमें, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है। पावर ट्रैक कंपनी भी अपने ट्रैक्टर में प्रोवाइड करवाती है। और ये पीछे से आप देख सकते हो, सीट आगे पीछे एडजस्टेबल हो जाती है, ऊपर नीचे भी हो जाती है आराम से। और इस तरह से कुछ ट्रैक्टर दिखता है और ये बोतल होल्डर यहाँ पर दे रखा है। तो दोस्तों गियरों की बात करें तो इसमें आठ फॉरवर्ड मिल जाएँगे आपको और चार रिवर्स मिल जाते हैं, जिस शटल शिफ्ट का आपको इसमें ऑप्शन मिल जाता है फोर्स कंपनी की तरफ से। अगर गियर बॉक्स की बात की जाए तो आपको सिंक्रोमेश गियर बॉक्स दिया जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा है पचास एच की श्रेणी के हिसाब से। और ये इसका पीटीओ लीवर है 540 और 1000 चक्कर आपको इस के इसके पीटीओ में मिल जाएंगे। दोस्तों ट्रैक्टर के राइट साइड में आपको मिल जाता है, आपके राइट हैंड के साइड में आपको पोजीशन लीवर और ड्राफ्ट लीवर, और जो कि काफ़ी दिखने में काफ़ी अच्छे हैं। और ये लाइटिंग के कंट्रोल्स हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हो, पूरे जैसे कारों में दिया जाता है वैसे लाइटिंग के कंट्रोल्स आपको इसमें मिलेंगे। ये हैंड एक्सीलेटर आपको इसमें मिल जाता है और ये बंद करने के लिए आपको स्विच मिल जाता है, पुल स्विच। और यहाँ पर आपको मोबाइल चार्जिंग भी मिल जाती है। और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो काफ़ी स्टाइलिश इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है। और इस तरह से कुछ ही ऑपरेट होता है जब ट्रैक्टर की हम चाबी इसमें इंसर्ट करते हैं तो देखिए।
चलिए दोस्तों इसका साउंड सुन लेते हैं। ऊपर।
तो दोस्तों ओवरऑल हमने बात करी आज Force Sanman 6000 के बारे में। और जैसा कि मैंने जब ट्रैक्टर स्टार्ट किया तो इसमें जीरो वाइब्रेशन मुझे लगी। कुबोटा वालों का कहना है कि उनके ट्रैक्टर में जीरो वाइब्रेशन है, लेकिन कुबोटा वालों से ज़्यादा अच्छी मुझे इसमें वाइब्रेशन नज़र आई। इसमें बिल्कुल भी वाइब्रेशन नहीं है कुबोटा की तुलना में और बाकी किसी अन्य ट्रैक्टरों की तुलना में। थोड़ी बहुत वाइब्रेशन हो सकती है। अगर कोई कंपनी कहती है कि 10 परसेंट वाइब्रेशन होती है तो इसमें सिर्फ पाँच परसेंट वाइब्रेशन मुझे नज़र आई है। और काफ़ी अच्छा ट्रैक्टर का लुक है। ओवरऑल हमने इसकी बात की जो आपने देखा, इंजन की बात करी, ट्रांसमिशन की बात करी, काफ़ी एडवांस फीचर इसमें कंपनी ने आपको प्रोवाइड कर रखे हैं हमारे किसान भाइयों को। तो अगर हम इसके अब अभी वजन के बारे में बात करें, लंबाई चौड़ाई के बारे में बात करें, तो इसका जो टर्निंग रेडियस है दोस्तों वो है दो पॉइंट पाँच पचानवे मीटर का ब्रेक के साथ। और जो व्हील बेस है दोस्तों वो है दो हज़ार बत्तीस एम एम का। और जो इसकी लंबाई है वो है छत्तीस सौ चालीस एम एम की। और जो इसकी चौड़ाई है वो सत्रह सौ तीस एम एम की। और जो इसका ग्राउंड क्लियरेंस है वो तीन सौ चौरानवे एम एम का। और इसका वजन ऑयल और ईंधन के साथ मतलब सब चीज़ मिलाकर इसका जो वज़न है वो दो हज़ार अस्सी के जी का है दोस्तों। और इसके आगे के जो टायर हैं वो है सात पचास सोलह के और जो पीछे के टायर हैं वो है चौदह नौ अट्ठाईस के और इसमें ऑप्शनल भी है सोलह नौ अट्ठाईस का। तो दोस्तों बात करें इंजन ऑयल की तो इसमें साढ़े पाँच लीटर इंजन ऑयल आता है और पैंतीस लीटर हाइड्रोलिक्स ऑयल आता है और इसमें जो पावर स्टीयरिंग का अलग टैंक बना हुआ है उसमें दो लीटर ऑयल आता है। और अगर दोस्तों प्राइस की बात करें तो दोस्तों इसका ऑन रोड प्राइस छः लाख अस्सी हज़ार रुपये है, जैसा कि मुझे एजेंसी में बताया गया था। तो छः लाख अस्सी हज़ार में Force Sanman आपको प्रोवाइड किया गया है फोर्स कंपनी के द्वारा।